पूरा जग आपकी शरण में है जय हनुमान प्रेव और मर्डर केस पूरी लाइफ के लिए अंदर जाएगा केस तो मैं क्लोज कर दूँगा लेकिन उसका परिवार ए बगवान त्वाई बजाओ बाजू की बस्ती वाले पोस्ट मैं ने सब देखा है प्रिस्टेशन जाकर आता हूं बेटा तू तो घर की तकलीफों को जानता ही है तो इन सब लफडों में पढ़ना ज़रूरी है क्या पंदरा साल की बच्ची थी हो मा उसे नियाए मिलना चाहिए पापा जल्दी आना मैं आपके बिना खाना नहीं खाऊंगा प्लीज खीके बिका लक्षमी मैं जा रहा हूं अपना ध्यान रखना उसका मूँ कैसे बंद करोगे पापा जल्दी आना मैं आपके बिना खाना नहीं खाऊंगा ये शिवू चला कर सोजा मैंने कहा था न मा पापा की आने तक में नहीं सोऊंगा कुरुक शेत्र में अधर्म का अंत हुआ था उसी प्रकार जब जब इस धर्ती पर धर्म के ऊपर अधर्म की जीत होगी स्वयम हनुमान जी उस अधर्म का अंत करेंगे पापा ये मुझसे जादा अपने पिता के साथ रहकर बड़ा हुआ है लेकिन अब इसके पिता की मौत हो चुकी है वो अब कभी वापस नहीं आएंगे ये बात इसे कैसे समझाओ डॉक्टर पिताजी एक दिन नहीं लोटे हैं तो बिचारे की ये हालत हो गई है अगर शिवा को अपने पिताजी की मिर्थियों के बार में पता चल गया तो ना जाने क्या होगा मैं आपको यहीं सलाह दोंगी कि फिलहाल आप इसे कुछ मत ना तो तुम लोगों को धक्के मार मार के निकालूंगा और को जारा ही नहीं है ना इस तरह रोज-रोज बनने से तो अच्छा है एक ही बार में जहर कागर मर जाए हर समस्या का हल आत्म हत्या नहीं होता है बेटी इस महसूम के बारे में सोच तुम्हें इसके लिए जिन्ता रहना होगा सिर्फ एक ही रास्ता बचा है तेरी मा होने के नाते तुझे समझा रही हूँ अपने बारे में नहीं तो कम से कम अपनी बेटी के लिए तो दोबारा शादी कर सकता है ना अगर तुम उनसे शादी करोगी तो तुम्हारे बेटे को भी सहारा मिल जाएगा उसे बिना कुछ बताए कुछ सालों के लिए होस्टिल भेज देंगे उसके भविश्य के बारे में सोचो लक्षमी शादी के लिए हाँ बोल दो मैंने इस शादी के लिए हाँ अपने खुद के लिए नहीं बलकि शिवा के भविश्य के लिए की थी उसे होस्टिल भेजने का फैसला सही नहीं लग रहा उन्होंने भी तुमसे शादी इसलिए की ताकि उसकी ननी सी बिटिया को मा का प्यार मिल सके उस बच्ची को भी तुम्हारी जरुरत है भगवान ने उन्हें हमारी साहता के लिए भेजा है पहले तुम घर में सैटल हो जाओ उस बच्ची को अपनी ही बेटी के समान समझना लक्ष्मी शिवा का ख्याल रखने के लिए मैं हूँ ना आपका संद किसी से भी बात नहीं करता है हर समय अकेले बैठा रहता है उसका क्लास उस तरफ है आप जाकर मिल लो अगे मा पापा आएंगे ना इसी आटसे क्लi ची़ा बारबर बार अपने पिटा से बात करने की जित कर रहा है दोसे पापा कितने दिन हैं आपसे बात कीये हुए मुझे आप किदह रहो पापा को मेरी आद आ रही है मां बेटा ध्यान से सुनो मेरा ट्रांसफर दूसरे शहर में हो गया है तुम अच्छे से पढ़ाई करो तुम्हारी पढ़ाई पूरी होते ही मैं तुमसे मिलने आऊँगा प्रामेज प्रामेज कि शीवा हमेशा तु अइस फोन के पास बैठा रहता है चलना बाहर सब क्रिकिट खेल रहे हैं मुझे नहीं खिलना अरे चलना बोलाना मैं नहीं आँगा तू इतने गुष्टे में क्यूं है बेटा पापा हमेशा काम है कामे कामे बोलती रहते हैं मुझे भूल गया शीमा मे और संही चौकले आइस क्रीम सब कुछ मिलेगा अमारे शिवा को मुझे ये सब नहीं चाहिए अरे चलना मेरे बटो इतनी सी उमर में इतना गुस्सा ऐसा नहीं करते पिठा आप कौन है मैं तुम्हारा बाबा अब तुम्हारे बाबा और मैं एक ही आफिस में काम करते हैं बेटा अंकल बाबा मुझसे गुस्सा है क्या मैंने क्या किया कब तक सच्छी पाती रहेंगे बता देते हैं ना नहीं लक्ष्मी पहले उसे मुझे पसंद करने दो सही वक्त देकर उसे सब बता दूगा मैं एक तरफ अपने पिता के इंतजार में बेटा दिन रात तडप रहा है तो दूसरी तरफ उसकी मा एक पत्नी होने का फर्ज निभा रही है पिता से ना मिलने का गम जहलने के साथ साथ वक्त ने उस लड़के से मा की ममता भी छीन ली अब बस भगवानी दोनों मा पुत्र को वापस एक कर सकते हैं साइब! पात्तोम मेसे हुआ। जिए जैज जै रहा दूब दूब फिया हरा हरा दुट्ता शिवा शिवा दुट्ता शिवा दादी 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 मेरा बच्चा मेरा समया चुप रहो दादी आपको कुछ नहीं होगा दादी शिवा मुझसे वादा करेगा बेटा दादी जरूर करूंगा तुम मुझसे वादा कर उस बाबा की कसम खाता हूं दादी आप एक बार बोलो तुझे तू दस सालों से अपने बाबा का इंतजार कर रहा है दिन रात उनकी याद में तड़पता रहता है लेकिन वो कभी नहीं आएंगे उस रात को ही एक एकसिडेंट में तेरे पिता की मौत हो गई थी कि वादा करके तू मा का ख्याल हमेशा रखेगा हलो आप कहा हो बाबा काम के सिलसिले में शहर आया हो बेटा आप कौन है मैं तुम्हारा बाबा क्या अब तुम्हारे बाबा और मैं एक ही आफिस में काम करते हैं बेटा अपने बेटे की आप में दूल जोग कर किसी और के साथ चादी कर ली इसकी माने अरे वह छोड़ो वहां भी बेचारी सुखी है क्या नहीं बस बेटे को पढ़ाने के लिए वहां नोकरानी जैसे काम करके देती है बेचारी अरे इसकी दादी की बर्सी पर भी उसके नए घरवालों ने नहीं आने दिया उसे लगता है बेचारी के घरवाले बहुत कट्रूर हैं देखो कितना बड़ा हो गया है फिर भी अपनी मा को संभाल नहीं सकता ना नहीं नहीं का कि यहीं रुप दो है कितना हुआ मां मैं तुबारी में कर आए लाए माजी अंकल यह कितने का है ओ तुने दूसरी शादी की ना मां कि मैं तुछसे क्या पूछ रही हूँ और तुक्या बात कर रहा है सबसे जरूरी बात कर रहा हूं मैं कि मां तु चुप कर हाकी तो चल अपने घर चलते मां तुझे इस घर में रहने की कोई जरूरत नहीं है दादी चल वास्याने के ना भी तेरे लिए तो अपने आपको मत समझने लग गया मेरे बेटे ने सही वक्त पर मदद नहीं की होती तो तुम दोनों किस परस्तिती में होते पूरिया मेरे और मेरी मा के बेच में नहीं बॉलने का शीवुँ अगर तुने माजी से इससे इस तरह से बात की तो मैं भूल जाओंगी कि तु मेरा बेटा है वह तो पने माबाप के बिना अकेला पड़ा भगवान के लिए में जाने दीजिए शीवो मेरी बात समया हाथ नहीं लगा देखा बजपन से तुम पर भरोसा करता ना इतनी बड़ी बात तुमने चुपा के रखी मुझसे तुमने तो कहा था कि मेरे बाबा को मुझसे मिलाने लाओगे लेकिन तुम नहीं लेकिन तुमने क्यों नहीं कहां कि तुमने कभी दिल से मान आए नहीं कि मैं तुमारा नहीं हूप कर रहा है उसकी या जो सर जुका के शर्मिंदिकी महसूस कर रहा है उसकी देख मां दाधी को तेरा जिन्दगी भर ध्यान रखने का वो चंदी है मैंने और इस आदमे की तरह दूसरों का बरोचा नहीं तोड़ता हूं मैं तोड़ता हूं चल्मां चल्मां यह कौन है मां शीवु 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 मेरी पास सुन तुमझे गलत समझ रहा है शीवु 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 मेरी पास सुन शीवु चल्मां मुझे समने ठुकरा दिया कोई बात नहीं सब के सब ठोके बास है यह प्यार रिष्टे नाते सब अक्वास है सब कुछ एक ठोंग है लिकिन मैं हार नहीं मानूंगा पथर की तरह बन जाओंगा सब को मेरी आगे ठुकाओंगा शान से जीओंगा मैं यही दुनिया की सच्चाई है कोई तुम्हारा अपना नहीं है कोई अपना नहीं है बहुत सारा पैसा कमाऊंगा और एक दिन उस आदमी के चंगुल से अपनी मा को छुड़ा कर अपने साथ ले आऊंगा अपने साथ इसे क्यों मार रहे हो हाँ यह तेरे दोस्का मैं बाप हूँ इसे मारने के लिए क्या तेरी पर्मिशन लेनी पुड़ेगी यह तेरा बेटा तेरे घर में होगा फिलाल यह मेरी छत्र चाया मैं इसके कंदे पर मेरा हाथ दिख रहे है कि नहीं तेर को हैं आप जो क्या हुआ मैं जिसको भी अपना मान कर उसके कंदे पर अपना हाथ रख दू न तो जब तक चार लोग मेरी अर्थी को कंधा न दे दे तब तक उसका साथ दूँगा पर बेड़े को काम पर भेजूगा ऐसा बोलकर मुझसे उधार लिगे गया और यहां ड्रामा कर रहे हैं तो जोड़ तो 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 नेरा हाथ छोड़ में साले अभी जाकर एक क्वाटर मार किया तो और तेरा मेंटर क्लोस करता हूं तू जाना नहीं कहीं मैंने लव एट फॉर्स साइट के बारे में सुना था लेकिन फ्रेंट से पैट फॉर्स साइट पहली बार देख रहा हूं तुम्हें मुझ में ऐसा क्या दिख गया अब तेरे में तो कुछ भी देखने लाइक नहीं है तो फिर लेकिन तेरे बाप को देखकर मुझे बहुत गुस्सा आगया वह तो फूल बेवड़ा है उससे छोड़ आब अगर मैं घर पर गया तो बाप मारेगा अगर बाहर रहा तो वह सेट मुझे मारेगा तो आप मुझे तेरे साथ ह माबाप का नम नहीं लेने का चल अब चुप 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 चे निकाल निकल तेरी तो मैं पता नहीं मेरे बाबा कौन है और तुझे नहीं पता कि इसके बाबा कौन है बहुत बुरा लग रहा है चोड़ने को बोलना मुझसे देखा नहीं जा रहा है तो आके बंद कर ले वह प्राब्लम नहीं है कब से पिछवाडे पर ही मार रहे ना ज्यादा डैमेज हो गया तो घर जाकर मुझे यह मलम लगाना पड़ेगा जिरा अंदा जालागा कि जिस आदमी की सकल ऐसी हो उसका पिछवा मुझे पाल्स की प्रॉब्लम है सार बस सार नमस्ते सार आप बोलिये क्या कंप्लेन है आप लोगों की सर मैं शिवा का पिता हूं एलो तुम मेरे कोई पिता विता नहीं हो यह मे मेरी हुकूमत चलती समझे ना सर कोई भी एरा-गेरा मुझे यहां पर बेटा बोल रहा है तो खुस्सा तो आएगा ना मुझे देखिए बेरे पिता जी तस साल पहले गुजर चुके मैं इस आदमी को नहीं जानता सर प्लीज आईए आईए सर एई जाकर वहां बैठो आप लोग भी बैठिये बैठे लक्ष्मी कहिए सिर्फ आपक के कहने पर मैं इसे छोड़ रहा हूं किसे थैंगो सर चलो लक्ष्मी है इधर आओ देखो तुम्हारे माबाप कितने शरीफ और संसकारी है कोई ढंका काम वाम ढूंडो और इनका नाम रशन करो हां सर वह ही करने वाला हूं लेकिन कैसे करूंगा देखते जाहिए अपने के पर शर्मिंता होने की बचाय तुम इनका और अपमान कर रहा है जो बेशरम आदमी अपने स्वार्थ के लिए दूसरी शादी करता है वो आदमी तो अपमान के ही लायक है लक्ष्मी तो मेरा गुस्सा मुझ पर निकालना मेरी माँ पर हाथ उड़ा कर क्या अपनी मातान की दिखा रहा है वह बस तेरा बहुत हो गया दूर रहा है अब उससे और कितना दूर करेगी मुझे अगर दूर करना यह तो इस आदमी को दूर कर वाश्य नहीं तूस्वा मुझे मेरे पती हैं जिन्दगी भर मेरा ख्याल रखते हैं कुछ नहीं बोलेगा तेरी रक्षा करना दिकार है मेरा मुझे पता होता कि तू बड़ा होकर ऐसा बनेगा तू उसी रात हम दोनों को जहर देके मार डालती है मुझे जहर दे मां लेकिन मेरा साथ चल हमारे घर है तुझे इन्हें अपनाना होगा फिर आउंगी किसी को अपनाने की तमणना दिल से हानी चाहिए मां अभी यहीं कहना है मेरे भी दिल से नहीं आ रहा कि मैं तिरे साथ चलूं लक्षमी दादी को बचन दिया था ना मुझे खुश देखना चाहता है तो इन्हें अपने बाबा के रूपे स्विकार करना होगा तुझे ऐसा कभी नहीं हो सकता सुनिए उठें यहां से चलते हैं इसे अगर अपने बाबाब चाहिए तो यह हमारे पास खुद आएगा आप चलिए यहां से अरे बहुतो नादार है लेकिन तुम को समझने की कोशिश करो ना मा जा रही हो तुम जा रही हो तुम जाओ आज तक अगे आगे भी रह लूँगा पहले मेरा बाबा चील लिया और आज मेरी पास चील ली चलेगा सब चीलना सब कर्च कि कि अंटा बुम जाख बूल जाज जाँ शेदी करों कि अंटार है बाबाब मेरा जाजम जाजए तुम को समया जाज वैंटेजरा है वे अरे जाज़ नाज़ चील लुम जा खलेवा रही हो तुम जाएगा आऊंटार है उाने लिख लीगा पूजा को अभी बन करो प्रतिवर्ष लोग कल्याण के लिए पूजारी को ललकारने का परिणाम कितना बुरा हो सकता है आज तुम्हें स्वैम भगवान दिखाएंगे कोई है कोई है क्या हुआ अभी शेक की प्लक्रिया करते हैं न भाई इस प्लक्रिया अभी शेक के लिए अजाएंगे कुरा बिंगला, सुरा सुरा दिना दर्सिप्वाया, उना दर्सिप्वाया तई! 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 जी, आपकी तारीफ, यहां क्या करने आये हो? जड़ा देखो तो, हमसे बड़ा गुंडा तो यह आदमी लग रहा है! जिन्दगी में कभी भी दोबारा पूजा रुखाने के कोशिश मत करना! अपने एरिया में कभूतर भी अपन से पूच के हलका होता है! अपने काम में ठांगड़ा आया ना, तो टंगडी तोड़ना लूँगा! क्या तोड़ूगा? चार लोगों को मार कर खुद को हीरो समझ रहा है! मैं हूँ हीरो, साथ में किंग और नंबर वन भी हूँ, लेकिन हीरो विलन की डिसकेशन करने अपन यहां नहीं आया है! ठोक ले, तुम सबको ठोक ने आया है मैं, चलब अपने भाड़े के टट्टू लेकर यहां से दस सेकंड के अंदर कल्टी मार ले नहीं तो एक एक को पड़क पड़क के आपन बिना डिटर्जन के होईटा! क्या है! हुआ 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 है हुआ हुआ है हुआ हुआ थे कि अप्रीट रौब रख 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 हां रहां जूलおड़ी घ्रोम जां नाल नहां आपनम घ्रोम पुआरीख अपुरुर्ण तो की अरुपरुजु Lehr विए! अजय की अरिए! वह? वह? लजय को गुआरीट अर्णिछ आर्णिए! वह? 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 बद्वान का लाख लाख शुक्र है जो उसे बेजा अरे कहा गया वो किसे ने देखा क्या आखों में अंगारों वाला मतों जैसी मुछों वाला देखो देखो भाई आया हवा आने दे जो तक लाया वो ही हारा भाई ने ऐसा पंच मारा उठना पाया वो बेचारा हवा आने दे हज्या रस्ता छोड़ रे सर जुका आया आया भाई आया भाई आया रस्ता दे आया आया भाई आया भाई आया सर जुका आया आया भाई आया हचरे मुझको मारने का तो तो खाब में ही सोचना सामने जो आया तो तुम्हारा जाएगा शेर जैसी चाल चलू सर उठा के मैं तो रहू थाट मेरी देख तेरी क्यों जली हरे अपनी ही शर्तों पे जीओ जो जी चाहे वो ही करू किसी से भी मैं न डरू भत तेरा नूमान जी का मैं सर्चुका आया आया भाई आया भाई आया सर्चुका आया आया भाई आया रास्तरे आया आया भाई आया सर्चुका आया आया भाई आया हच्चरे जिसको जो करना है कर लें सीएम की बेटी का हॉस्पिटल तो यही बनेगा लैंड के मालिक से मेरी मीटिंग फिक्स करवाओं अच्छा है कि अच्छा है कि अच्छा है कि नमस्ते ठाकुर्जी मेरा नाम जेवी है बिल्डर हो एक प्रस्ताव लेकर आया हूं बाजो वाली कॉलोनी में मैं मल्टी स्पेशलिटी हॉस्पिटल बनवाना चाहता हूं आपकी बुश्टैनी प्रॉपर्टी है मुझे कागजात मिल सकते हैं क्या आप स्वयम यहां तक आही गए हैं तो आपकी प्रतिष्ठा का ख्याल रखते हुए मैं आपको यह कागजात दिखा रहा हूं यह लेजिए डूप्लिकेट कागजात के दम पर लोग कितनी सारी जगें हड़ाप रहें और आप औरीजिनल कागजात होने के बावजूद एक प्राइम लोकेशन को बरबाद कर रहें और वहां के लोगों का क्या होगा जगें आपकी है तो उनको भगाने की जिम्मेदारी मेरी एक उसमें आपका भी शेर होगा है सिर्फ पैसा काम आता है कि कागज मुझे सौंप दीजिए मैं एडवांस देने को तयार है पैसे मौके ना बार बार नहीं आते हैं सोच लीजिए ठाकुर साब जीनी के लिए पैसों की जरुवत हर एक मनुष्य को होती है लेकिन हम पैसों के लिए अपना इमान बेचने वालों में से नहीं है नेक दिल इंसान होना बहुत अच्छी बात होती है लेकिन ये नेक दिल ही कहीं आपको महंगी ना पड़ जाए आप मुझे धंकी दे रहे हैं बलराम तुरंट सभी धर आओ अरे मैं तो आपके फाइदे की बात कर रहा हूं एक बार ठंडे दिमाग से सोच लीजिए आप जा सकते हैं ओ जी ये सब क्या नहीं ने कुछ नहीं हुआ है अरे तुम लोग यहां क्यों खड़े हो जाओ अपना काम करो जाओ जाओ कुछ नहीं हुआ है जो करना है चलती करो यू गाइस रेड़ी यू गाइस रेड़ी यू दूम फिछ Кजकसा कि रेड़ी तंग हुआ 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 इया ताह यूआ हुआ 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 पर फिसो Shis यू करो पटागे नहीं पोड़ोगी क्या जाओ प्लोज गेम ओवर वेल डान थैंक्स दाइए अपने कब की थी एक घंडे पहले सर तीन सो हुआ मैंने नहीं ओडर किया मैं पैसे की दूं यार आई लोग और उनकी बेनों ये सब और किया है अपने मैं से अपने को पार्टी देने का है तुम लोग को इतना तमीच तो आया ने कि अपने को भीस करें तो डिलिवरी बॉय को पेमेंट देने का टिफ्स देने का और काम पे लगने का अभी कुछ दिन पहले ही तो तुमने बड़े है बोलके सबसे इतना बड़ा केक ओडर करवाय था न मैं पागल करें विल दिखाए तुमें दम कर दिया इसने यार मुझे जरूरी काम है मैं जाकर आता हूं आज अपन का हैपी वाला बड़े है ना तो मैं पटा के फोड़ते जाता हूं तू एक-एक करके निकालते जा कोई जती नहीं है मेरी यह थए तकलू अंकल पार ही मा शुक्ल यह कार रा है जिन्दा आग्यागा मुझे 50 अजिस अजागी 6 शुक्रभ और भॉप में यह भी उस प्रभल में भी जोपालर है यह उस देख कन धर लेकिया पार क्षिजेट दो कि मांद लेकिया मिस्टर है मिस्टर है शुलत भी सिस्टर जोर वो जो आनियोग कें से भी किए इस वहाँ जिस्टिस पीलीश बिवर को रॉंक ब्रीदिन दिस पाण्काईटिस आज आग कि असफेक्टर अनिमेल है वंसरी आभानु से लिए सबसे बड़े निकलती है लेकिन ग्यान बिलते समाई इंग्लीज इस दुनिया के सबसे बड़े मूर्ग होते हैं बोले तो पपलो एले अलाम अंडर्स्टेंड येस टेल मी वार्ट इस यो प्रोब्लम हाओ के ना हेल्प यू पटा के फोड़ने से प्रकृति का बिनाख्ष ह मेरे परफ्यूम तक जो तुम लोग अलग अलग डिजाइन के नाइनाए बैग्स लेकर और कपड़े पहन कर दिन रात घूमते हो पता है उसमें इस्तमाल किये गए उत्पादों से प्रकृति को कितना नुक्सान होता है काच के घरों में रहने वाले दूसरों पर पत्थर नेक्स ना हजार वाला फोड़ने वाला हूं यहां से कल्टी मार लो कभी बोलते हो यह मत करो कभी बोलते हो मत करो हर दिन कोई नया घ्यान पेलने आ जाते कोई काम दंदा नहीं है क्या चलो निकले असे तमीज से बात कर हां एक और बार पटाखा फोड़ा ना सो देख मूट खराब हो जाए निकलो यहां से चला भूटो अंग्रेजी में बोले तो गेज लोस्ट एक चलना इससे बहस करके हम टाइंडेस करें चलना इससे लोगों को सबत सुखाना मुझे अच्छे से नहीं पार पुलिस्टेशन चाहिए यहां शिवा कौन है नीचे बुला उसे शिवा क्या सर इस एरिया का बच्चा बच्चा जानता है कि शिवा कौन है और उसे जाने बिना ही आप इस एरिया में एंटर हो गए इस नोट फैर सर अगर मिस्टर शिवा कौन है पूछते तो फिर सुनाई देता अब बोल क्या खाम है अब उनसे शिवा आपने शिवा है बता क्या हुआ तुमने इस एरिया के लोगों को परिशान करके रखा हुआ है इसलिए मैडम ने तुम्हारे खिलाफ कंप्लेन किया ओह इंगलिस वाल इसलिए मैडम तर जैसे ब्रह्मान की रक्षा शिवजी करते है वैसे यह सेर्या के रक्षा शिवा करता है उसके खिलाफ कंप्लेंट इसलिए यह सब क्या चल रहा है पिटी टेंशन मतलीचे कुछ नहीं हुआ है उसके डेड़ी है अधिक आई सार कॉम ना कॉम ना कॉम ना आई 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 सार अरे उस दिन अपन ने आप सब को बचाया और आज आपकी बेटी मेरे खिलाफ कंप्लेंट कर रही है वही से आजकल शेहर में कुंडा कर दी काफी बढ़ती जा रही है ना पिर भी मैडम कंप्लेंट कर रही है वह भी आपन केज खिला आजकल वैसे खिड्नापिंग के भी काफी केज बल गए और साथ साथ मोटर के भी उन्हें धमकाने की कोशिश कर रहा है क्या तू अपन इससे बात कर रहा है तुझसे नहीं जाला बोल लेगा नहीं चुप रहन सब्सक्राइब करो अपना पता है तुम अपने घर से बाहर पढ़ाई लिखाई करने निकलती हो रहा चलते लोगों से जगडने के लिए नहीं सर मुझे ख्षमा कर दिए सर मेरी बेटी ने आपका टाइम खराब कर दिया चलो अब चलो कि असर कुबच गिपपलेंद की बात कर रहे थे ना केस कि बात कर रहे थे चलेंगे थाड़ाने में आरेस्ट कर सकतें नेहीं कर सकते हैं इस बार बज़ गया सोचकर ज्यादा फुदकमात अगली बार जब किसी स्ट्रॉंग केस में फसेगा ना तब मार मार के खाल उधेड़ दूंगा तेरी बाई दिन दाड़े पब्लिक के सामने मेरा ऐसा जूनुस्ति का देओ और गले में यहार भी पहना भी है मुझे माप करो यार मुझे छोड़ दो मैंने कौंशी गलती उस लड़की ने कंप्लेंड क्या कर दी तुने तो गूगल मैप की तरह तेरे साब को भाई के सामने लाकर अंकल आपकी बेटी की वजास अपन के पूरे मॉल्ले में जत उतर गई है बस बाच हुआ अरे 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 आप क्या हुआ तुम एक शब्द भी नहीं बोलोगी सुनो बेटा माफी चाहता हूं मेरी बेटी होस्टल में पली बढ़ी है ना तुम्हारे बारे में कुछ प अरे में सब जान लेना चाहिए था अब इस बात को हतम कर दो बेटा कैसे करूं अंकल जब अपन मॉनिंग पर निकलता है तो खड़े होकर पब्लिक सलाम ठोकती अपने को और इतने हाय रिस्पेक्ट वाले एरिया में आपकी बेटी ने मेरी इज़त का फालुदा किया तो तुम ही बताओ बेटा अब क्या चाहते हो तुम यह हुए ना सही बात अपनी बेटी से बोलिए कि सब के सामने पहर पगड़ के माफी मांगे तो माफ कर दूंगा तो इससे माफी मांग ले बेटी और बात खातम कर माफी मांगो और मैं कभी नहीं आप तो एक्शन लेना ही पड़ेगा तू चलिक कंप्लेंड इस लड़की ने आप उनका रेप्यूटेशन डामेज किया इसके उपर केस करना पड़ेगा अले जल्दी करो बेटी माफी मांग लो यह मांग रही है ना चलो मांगो पिता जी म लास्ट वर्निंग है अपन लेडीज लोग के मामले से दूर रहता है इस पूरे एरिया का किंग है मैं अगर मैं पीछे पड़ गया ना तो तुम्हारा पूरा खांदान मिलकर भी आप उनसे पीछा नहीं छोड़ा सकता समझ मुआया जाओ सब लोग खाना खालो और खाना वेस्ट मत करना जी गुरुजी आप लोग जा सकते हो ठीक है गुरुजी गुरुजी दिन प्रते दिन आश्रम में बच्चों की संख्या बढ़ती ही जा रही है लेकिन दान देने वाले कम होते जा रहे हैं देखिए भगवान उनको त जाओ भाई शुप चाप कल्टी भर ले भाई ट्रक की चाबी जाए गद है अर मैने दस अनाच की बोरियां पोच जाने चाहिए सम्झा लेकिन उसका पैसा कहां से जब तक अबन सिंदा इस आश्रम का कोई बच्चा भूका नहीं सोएगा सारा खर्चा मैं उठाएगा अठ मैंनल ओचार होगे अधृति आखब लिए अगएObैण मैंन। य і हडाति अपारे जूर्चा जिया नहींत सब्सक्या वश्चा ऑंद हुज एडरेजा जाएड कर इस दो आधनेन तोटर्य का ट्रू़ता शुल सब्सक्राव धाकड है बासे धाकड है रुकना यहां रे जल्द जल्द निकल ले निकल ले सारे सर जुकाए यहां मेरे डर से और मिलने को मुझे से सारे तरसे मुझे को तो कहते हैं राजा यहां का तो कर ले मुझे से शादी और रानी बने जाए ना पूछो ना मुझसे मेरा क्वालिफिकेशन मैं ठोकता हूँ गुंड को बिना उनकी पर्मिशन मेरी लाइफ में होगी तेरी स्पेशल पोजीशन लिग दे हस्बेंड में मेरा नमोन एप्लिकेशन निकल ले, रुकना यहां तू निकल ले निकल निकल ले, ओडर कीसी से लू ना पूछो कीसी से मैं जो चाहू कर लू मुठ्थी में धाकड है, बॉसे धाकड है, रुकना यहां रे जल्दी जल्दी निकल ले, निकल ले थाकड है, बॉसे थाकड है, रुकना यहां रे जल्दी जल्दी निकल ले, निकल ले कैसे हटेल दोस्स से पाला पड़ा है मेरा फ्रिज मंगा तो गल्ली में खड़ी आइस क्रीम के गाड़ी उठा कर ले आया इससे अच्छा मेरा बेवड़ा बाप था दिन में एक बार मारता था ये तो पूरा दिन मारता है तुम फिर आ गई वो देखेगा तो मुझे मार दालेगा अज रक्षा बंदन है चलो अपना हाथ दो नहीं रहे अगर तुम से राखी बनवाई ना तो वो आकर मेरा हाथ काट यह तुम फिर यहां आ गई चलो निकले यहां से तो उसने तुम्हें बेजा है ना देख मुझे राखी बांध कर बेवकूफ नहीं बना सकते मां को तो मंगल सुत्र पहना कर बना दिया हर साल कर नाठा के बाप बेटी का अरे भीकारी को भी एक बार मना कर दो ना तो वो ब इनने के बाद यहांने के हम्मद कैसे होगी तुम जैसा ठीट मैंने ने देखा है इसे बाहर भगाएगा या तुझा इस घर से बाहर बगा दू पता नहीं कहा कहां से मूँ उठा कर चले आते ये लोग चला निकला यहां तो चलो हर साल आती हो और आशु बहा कर वापस चली जाती हो वो तुम्हें कभी भी नहीं अपनाने वाला जित छोड़ा उसे भूल जाओ प्लीज यहां से चली जाओ और यहां कभी वापस मताना चलो घर जाओ ऐसे यह मुझे घर से निकालने के धमके देर रहाएं से बना किया है तुगे रोड़ आ dare रही है वो तो आधा पागल है लेकिन तेरा दिमाग तो ठीक है ना यह तुम कैसी बाते कर रहे हो लक्ष्मी जिस लड़के ने अपना पूरा बच्पन ठोकरे खाके काटा हो उसे समझने की कोशिश करो आज नहीं तो कल वो बदल जाएगा यही तो मैं भी मां से कब से कह रहे हूं मां मेरी बात सुनती है नहीं है मां सच में बदल जाएंगे ना प्रामिस है समझ के चल कॉलेज के लिए देर हो रही है तुझ जल्दी निकाल है चलता चलो बेटा हाँ अनुमान जी जिस तरह आप सदा श्री राम जी का साथ देते रहे उसी तरह मेरे बेटे पर अपने अरे भाई अगर गल्प्रेंट पीछे बिठाई ये तो तो दस बार ब्रेक मार भाई लेकिन मेरे साथ ब्रेक क्यों मारता है अरे वाँ पर तो देए बंटा है ये तो वही टीचर है ना अंदे बच्चों का पैसा चुरा रही है वो और उस दिन हमारे खिलाफ कंप्लेंड की थी और आथ खुद देख कितनी घटिया हरकत कर रही है इससे तो सबक सिखाना पड़ेगा हाँ इस ओके कोई बात नहीं लो बेटा गुड लाग इन इन बच्चों को पैसे देकरन की मदद करने के लिए आपका शुक्रिया इससे सिर्फ इनकी एक दिन की भूख मिटेगी लिकिन इन बच्चों की जीवन में अगर आप लोग रोशनी भरना चाहते तो आखों का मतदान करना होगा जिस तरह आपने दुनिया देखिए आपके लोग है इस दुनिया में इंग्लिस पेपर के दस रुपए देता है लेकिन हिंदी पेपर के सिर्फ पाच रुपए हाँ डर्टी फैलो बंडा है यह तो वही मसक्कली टीचर है ना आजकल हर जगा दिख जाती है यार इससे देखकर वो हॉस्टिल की टीचर याद आ जाती ह जो हर वक्त मुझ पर चिलाती रहती थी वो जब क्लास में आती थी तो पता है क्या वोलते थैं अपन गुड्मार्निंग टीचर हिए हिर यू कम ब्लाज कर दिन रात रास ते पर लोगों की लास लेती रहती हो वैसे आजकर सबज़क क्या है इस नन अफ यॉर बिस्नेस या कैलेच के सामने बार खोल रहे हैं न बस इसलिए सब बुलारीएं प्रِّक को सब्सक्राइब करेंगे किलिये फिरोत करेंगे को न Kalim मेरे अ किस चीज़ का विरोत करने का है बार वालों से खिलाफ मैं क्या बार से क्या प्राप्लों है हम जैसों को बार मेश से घाल तो पूरी दुनिया ज़ू row लड़ने की ताकत आति है और मैं उन्हीं बार वालों बार बंद कर वाँ। करेक्ट रेक्ट इस्थ दोलो कियों गोगोगो जाओ ना जाये जाये अंट करो जाये चाहिए इंसाफ चाहिए तो क्या तकलीफ है तुम्हें कानून के मताबिक कॉलेट स्कूल या मंदर के आसपास बार उपन करना अलाओड नहीं है अगर कानून तोड़ सकते हैं तो सोचो हड्या कितनी जल्दी तोड़ेंगे स्टूडेंट पर हाथ उठाने का अंजाम जानते हो तुम स्टूडेंट तो क्या उसकी टीचर पर भी हाथ उठाऊंगा हमारे देश में लड़कियों को लक्षमी का रूप माना जाता है और तू एक लड़की पर हाथ उठाकर अपनी और मार्धानगी का प्रधारशन कर रहराए आयम मैदोम हाथ उठाकर आ पाम है यह जब रेच आपकशन हम्हाथ अच्छन हम्हाथ हम्हाथ कि बेढे पारीब रंट झ occur p Apart average कि रράेओ भाराश पर्सुम्ट च हा सब्या कि अपर हो भ्रों नबदेख दितो कि रधान कि पॉकल कि आधा इस अपर बड़िकर कि व्राज़ हैँ जाये जाये इनसाफ्याये lot जल्हाये कि एएबली कि अरे क्यों अक्यों इस अरे क्यों लाद दोना चाहते हो हाह लाद आहा हाँ हा अंट मघंगाएं रहा पनार्म काहिए रहा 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 हुआ जा वहा रहा हुआ हाँ अनुमान जी का भक्त हु मुझे कोई नहीं चुका सका हुआ हुआ रहाह हुआ आ perché तोगी हा एक उंत का भी हुआ हुआ है आग jag आग है सुमाधाई आग तर नहा ढटप पहा पहा है सुमाधा है आग lasers उलर कुछ अंत का एक झाही हुआ εδώorem क्या और इन लोग के लड़की पड़ा तुगाएगा? फिरनेश बॉस! जेवी का बेटा हूं लेकिन उन बच्चों का हमेशा सुर्फ और सिर्फ एक ही भाप होता है उसी दराइश सैर में भले ही कितने भी महले क्यूना हूं लेकिन इस महले का बाप मैं हूं और मैं ही रहूँगा तो क्या तेरी पर्मिशन लेकर यहां काम करना होगा? पर्मिशन के लिए हमारे बीच में पार्टनर्शिप होना जरूरी है पार्टनर्शिप? तुझे पार्टनर्शिप दे के मेरा क्या फायदा होगा? अगर मैं तेरे काम कानी होता तो तू मुझसे मिलना यहां नहीं आता सुन बंटाए तू मेरे एरिया में बार खोल या डिस्को खोल मेरे को कोई फर्क नहीं पड़ता है बस अपनको हर अफते माल पानी पहुच जाना चाहिए बागी सब मैं समाल लूगा समझा शाबाश आज तक जितना भी लोगों के साथ धंदा किया अपनी शर्तों पर गया लेकर आज पहली बार किसी की मांगे कुबूल कर रहा हूँ तुझे जितना माल चाहिए मिल जाएगा तो आज से ये बात तैह हुई शेवा कि तू अब से मेरे लिए काम करेगा बेटा अच्छे तेरे साथ काम करूंगा मगर तेरे लिए नहीं कि बस्ती खाली करवाने के लिए मैं उस आफिसर से मिलने जा रहा हूं लेकिन बस्ती वालों की सहमेति के बेना शायद हमें परमिशन ना मिले तब ही तो अफिसर के बेटे को मैंने अपना दोस्त बनाएं फिक्र मत करो आप यह सब मुझ पर छोड़तो ड़ाइड चेर चेर लड़की का हात मांगने आए हम लोग बैट से एंट्रे ने फ्रंट से एंट्रे मारेंगे पहली बार इस घर का दामाद आया है कोई वेलकम नहीं करेंगा क्या कौन है नमस्ताय अंकल जैई अरे पाफ यहां क्या क्या पैचाना क्या चल रहें पहलचू तेरा सब्सक्राइब इधर कैसे आना हुआ फिर से कुछ लफड़ा हुआ क्या मेरी बेटी ने फिर कुछ कर दिया क्या मेरा दिल चुरा लिया आपकी बेटी ने यह तुम क्या कह रहे हो बेटा अरे सर आपकी बेटी से बहुत प्यार हो गया इसे उसका हाथ मांगने आपके पास आए मैं कुछ समझा नहीं मतलब पीचर मेडम से साधी चरना जाता है तुम यहां क्यों आप चुप रही है पिता जी बोलाना जाओ यहां से चलो घूमने चलते हैं तुम बस जगा डिसाइड करो यह मेरा नौकर सब साफसफाई करवा के मस्त रोमांटिक टेबल करेगा है ठीक है अगर पिता जी सहमत हो तो यह सब क्या है प्लीज आंसर है यह पंचा नया केरेक्टर है फिल इन दो ब्लैंड है इसका होने वाला पती हो हम दोनों कमिट हो चुके हैं तो तु बीच में वॉमिट करने काय को आया बच्पन में जब हम दोनों बहुत छोटे थे तो हमारे परिवारों ने हमारी शादी करवा दी थी वह बच्पन की बात है थी बेड़ा यहां बड़े लोग बात कर रहे है और तु बच्चों चैसी मारता है अधाया अपन लोग बच्पन में गली के बच्चों के साथ मारते थे वह बेचार अभी तक भी मार रहे है बस बहुत हुआ प्लीज जाओ ताम ने आया लेकिन आप तो हाथ जोड रही है ठीक है इदर और देर रुका तो आपकी फैमिली पर मेरा रोंग इंपरेश अस्पताल बनाने के लिए सारी फॉर्माल्टी पूरी हो चुकी है लेकिन आफीसर ने प्रोजेक्ट का अप्रूबल देने से इंकार कर दिया है कि चलो देखते हैं सर वो जब सारे डॉकुमेंट्स ठीक हैं तो साइन करने में इतना टाइम क्यों लग रहा है सर आपके डॉकुमेंट्स तो ठीक हैं लेकिन बस्ती वालों के सहमती के बिना मैं इन डॉकुमेंट्स पर साइन नहीं कर पाऊंगा बस्ती वालों की वज़े से मैं अपना प्रोजेक्ट बंद कर दूँ आप साइन कीजे बस्ती वालों को मैं देख लूँगा सर आपको उनका अप्रूवल ले नहीं पड़ेगा ये तो सरकारी काम है सर इसमें बिना फिर बदल के कानून के मताबिक ही चलना पड़ेगा हर पांच साल में सरकार आती है और चली चाती है आप सरकारी नौकर है अगर आप खुश रहना चाते हैं तो मुझ जैसे बिल्डरों को खुश रखना सीखिए छोटा सा साइंग मारना है मार दीजिए माफ कीजेगा सर लेकिन एक अधिकारी का साइंग पांच साल में बदलने वाली सरकार से कहीं ज़्यादा मात तो पूर्ण होता है वो इस लिए क्योंकि सरकारें बदलती रहती है लेकिन उस साइन का माध तो कभी नहीं बनाता सराज दरसल मुझे बहुत काम है इचासत दीजे वेल सेट फिर मिलें बोल दोस्त क्या करनेगा मेर को तुमारे एरिया में डाड़े का स्पताल बना रहा है अपरूवल के लिए वो आफिसर साइन ने कर रहा है अपन के अरिया में काम रुकवाने का दम और किसमें लोट एंसन माई साइन करवाऊंगा तुम बस बूले दोस्त कान है या ऑफिसर रामकृष्णा इस बिल फियर के बिना बॉड़ी नहीं लेज़े सकते हैं मैं आपके पैसे दे दूगा सर मुझे थोड़ी पहलत दे दीजिए सर सर क्या हो गया सर वे इसने अस्पताल का बिल भरने के लिए मुझसे पैसे लिए इसको लोटा है तू देगा क्या सर सर थोड़ा टाइम दीजिए ना सर ठीक है रमेश तुम इधर आओ पानी पी लिज पहले हमें बॉड़ी का लिवर और किड्नी बेचना पड़ेगा फिर उन पैसों से पिल क्लियर कर देना तो पहले विल भरना फिर बॉड़ी नहीं है इंसानियत होने चाहिए अपना पता है कितना पैसा बाकी है इनका विल भरने के पैसे ने तो प्राइवेट हॉस्पिटल में किसी सरकारी ऑस्पिटल में लेकर जाते ना इमर्जेंसी के वक्त इंसान सबसे नस्दीक का अस्पदाल देखता है समझा जीब में कितनों पैसा पड़ा है वो नहीं किन्ता है मैं देखता हूं बॉड़ी ले जाने से कौन रोकता है लेकर चलो कि आखे वी दुझा बस भास साङ्ड़े दुट बस यहीं कि अधा डीगाल। जो नीगालिए तुम कहां लिए दिखा करें हो थारे दुट में प्रूंतिया को भास्व्या अधाmi थारे प्रूंतिया जीन चुमां खराब हो गया के तेयरा नहीं हो । एक मिनट रुको मेरे बात तुम सब लोग कान खोल कर सुनो अंतिम संसकार से पहले मेरे कुछ टॉम्जन कंडिसंस है इस लड़की के महान पिता जी के पास इलाज के लिए पैसा नहीं था तो उसने इलाज के लिए करजा लिया जो अब तक उन्होंने चुकाया नहीं है तो प पैसा कैसे वसूल करता है कि अरे क्या कर रहा हूं मेरी बात तो सुन बेटा मैं अपना काम कर रहा हूं बीच में टांगने लाने का सब की तरह शांद घणे रहे और तमाशा देख बेकार में हीरो बनने की कोशिच मत करना है बात को समझ बेटा बात को समझ को रूलाने से बाप लगता ये बात मुझे बोलने से पहले शरम नहीं आए के तुम्हें पंसे लेकर आज तक मैं तुम्हारी वजा से रो रहा हूं उसके इसाफ से तो फिर तो वह ना इस दुनिया के सबसे बड़े पापे आप शिवु ए इदह आपके पैसे आपके पापके पैसे कह रहें आप यह चीज़ें दिमाग से निकाल दीजिए समाना बदल गया एक यह चीज याद किये पैसा पैसा जब बोलता है पाइसे की ताकत हैं तुम में से कोई देगा डेगा क्या है बहुत तरह सारा ने इन लोगों पर ताइम ने अपने पास जल्दी बताओ कौन देगा इसका पैसा मैं दूंगा पैसा इनका कर्ज मैं चुकाऊंगा जाब बाच मिस्टर दानवीर एक साइटमेंट में कमिटमेंट तो कर दी लेकिन पाता भी है उसका कर्जा कितने का है चाह पुलीस सब कुछ खत्म होने के बाद एंट्री मारने का क्या फाइदा चाल आपस में समझाता कर लिया हम लोग ने रिवर्स गयर डाल कर निकाली दर से दुझे गसीट कर थाने ले जाओंगा चल तेरी खातिर दारी करो क्या हो गया धानेदार जी लगता वापस अपना इंट्रोडऔक्शन देना पुडगा कैरें जूनियर समझानी इसको ए मियरा इंट्रोडदक्शन असे मेरा इंट्रोड़ाक्शन मेरे बाहर आने पर भाग कर अंदर जाने वाले लोगों ने मुझा यंदर करवाने के लिए कंप्लेंड किये कौन है वो महारती जरा सामने दा भाई मैं भी तो देखू किस में इतनी हिम्मत है अपनी गाड़ी उठा और पल्टन लेकर यांसे चलता बन तेरे खिलाफ कंप्ले तुझे हो मैं ही तेरी दुनिया आप चिप्रे यह रहात हो गया मेरी वज़ा से जो आसोगे तेरे ने पागार यह नजरों से मैं गिरा करूना के सागर को क्यों दर्द ये दिया मैंने पाप ये मुझी से हो गया जन्नी दिया तुने चलना सिखाया तुई ही तो है प्यारे मा मेरे जखुमों में दर्द तुझे हो मैं ही तेरी दुनिया मेरी वज़ा से जो आसोगे तेरे नेनों से मेरी नजरों से मैं गिरा करूना के सागर को क्यों दर्द ये दिया मैंने पाप ये मुझी से हो गया तुही तो प्यारी मा लक्ष्मी इंसानियत के नाते सोचू तो मैंने उसके साथ बिल्कुल सही किया लेकिन अगर एक मा के नाते सोचू तो मुझे अपने किया पर पच्छतावा हो रहा है पता नहीं पुलिस्टेशन में उसके साथ वो क्या कर रहे होंगे मैं इसके खिलाब कवाही दूगी लक्ष्मी तो पागल हो यह लक्ष्मी आप चुप रही है वो हमारे सामने पला बढ़ा है उसे इस तरह मुसीबत में देखकर आप सबको दुख नहीं हो था क्या उसे छुडाने में मेरी मदद कीजी रभ माबाप नहीं उसे ठुकरा दिया तो हम उसकी मदद क्यों करें अरे अगर हमारे बच्चे ऐसी कोई गलती करते तो क्या हम यूही चुप बैठते क्या बहले ही वो हमारा बेटा नहीं है लेकिन इस इलाखे का तो बेटा है ना गुरुजी बहले ही और कोई भी उसकी बेल के लिए पैसे ना दे लेकिन मैं जरूर दूँगा यह लीजिए अगर उसने मुझे वहां देखा तो वह वहां से निकलेगा ही नहीं आप किसी भी तरफ उसे छुड़वा लीजी अवे बाहर निकाल मुझे जेल में सड़ने के लिए भेज़ दिया और यहां चैन की नीन सो रहा है तुँ आप लक्ष्मी वह भले ही हमसे दूर होता जा रहा है पर हम अपनी जिम्मेदारियों से दूर नहीं हो सकते लक्ष्मी मुझसट डरेक्ट टकराने का जिगरा नहीं है तो मेरी बेचारी मां को इस्तमाल करके मुझे जेल भेज़वाया अब बस देखता जा इसे इसी इसी इलाके के लोगों के सामने तुझे एक दिन जलील करूंगा और पूरी शान के साथ मां को लेकर जाओंगा तू बस देखता जा तुम दो क्या याँ पर तमाशा देखने के लिए खड़ो यह चला निकले तुझे अपन को तो लगा अपने जाने के बाद तुम लोग पूरी बस्ती में भावाल मचा के रख दोगे पर तुम लोग की तो पाड़ी चल रहे हैं डर्पो की ओला तुने आख क्यों बंकि हु अगर गलती से आपकी लूंगी उतर गई तो मेरी आखे वह सीन देखने ही पाएगी तो पीना खतम हो गया है चलो उनको खाना दे दो ऐसा के राथ हमें मुझसे इतना प्यार तो मेरी घरवाली पीना करें हां सबी लड़कों को रात में सोते समय अपनी गर्फ्रेंड के सप रहे हो तुम जैसे सोचापलूस चैप्टर को जेब में रखता हूं अब अगर एक और जूटी तारिफ की ना तो अफ्ते बर के लिए ऐसा ही लटगा के रखूंगा अच्छा बिटा ज़रा एक ड्रिंक मेरे लिए भी बना देना प्लीज प्लीज ना यह आवाज किदर से तेरे टीचर के घर में कोई फंक्शन है आज होने वाले दामाद को जेल हो गई लेकिन लोगों तो कोई टेंशन ही नहीं है यार मेरी फिक्र करने के बजाए यह लोग दूम दाम से फंक्शन कर रहे हैं कास्ट्यूम चैज लोकाइशन शीप सर्जीकल इस्ट्राइक आज के इस कवी सम्मेलन में आप सबका स्वागत है जो आए यह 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 सब क्या हो रहा है किसी के फंक्शन में बिना बुलाए घुसे चले आ रहे हो अब यह यह जिल गे के मैंगो तेरे को मालू मैं मेरी खुद की माने दो दिन के लिए जेल भेज दिया था दो दिन पुलिस के डेंडे काने के बाद भी तेरे फंक्शन में खड़ा हूं स्टैमिना की तारीफ करने के बजा है मुझे भाशन दे रहा है तू अच्छा यह बता यह कौन्जा और्गेस्ट्रा है डांस वांस का प मारूंगा ना तो चक्कर खागे किने को मैडम मैं एक दिन जेल के चला गया इतनी कम्सोर हो गई हट्यों के ढाचा लग रही हो आप इतना चुप क्यों है आज मम्मी ने डाटा क्या आपको पापा ने डाटा क्या डरती है आप इन सब रिस्तेदारों से कभी ने डरने का इ यहां आज मैंने फुल रिचाज करवा है आज मैंने टाक टाइम इत यह अच्छा चलो इन सब लोग को छोड़ो हम कहीं बाहर चलते चलो आप जालो इन लोगों से बंटाय देखाना मुझे कितना प्यार करती है मैं तुछा तांगा गई है तुछा तांगा यह तांगा इस देखना उपर से कभी-कभी लगता है कि पापा मेरे को टाटा बाइबाइब कर रहे है अब मुझे भी टाटा करें अब काटा मुझे मेना बड़ा कैसा लगा मेरे स्टेप्स मेरा डाज मेरे सिंगिंग अब बस बहुत हुआ खुद को क्या समझते हो तुम हां इंसान हो या प्यार का मतलब भी जानते हैं तुम वो चुड़ो आईने में शकल देखिए ये बचसूरत दाड़ी ये लंबे बाल दिखकर तुमसे प्यार नहीं नफरत हो चुकी है पताय है मैं नफरत की लायक हूँ प्यार बायर करना भी नहीं सिखाये हैं किसी ने अगर बच्पन में किसी मुझसे मा का मिला ना कभी पिता का मिलना घर में आपनों के साथ रहने के बढ़ाए फटाघ़ पला बढ़ा हूँ मैं जब उस दिन तुम्हें बच्चों के साथ देखा तो तुमसे तुरंट प्यार हो गया, क्योंकि तुम उन बच्चों के लिए वहाँ के लिए खड़े होकर पैसे कठे कर रही थी, लेकिन तुम्हें मुझसे क्या, और तुम्हें कैसे बटाना है, यह सब मुझे नहीं आता, आ लेकिन मैंने कभी एक पल के लिए भी तुम्हारे बारे में कुछ बुरा नहीं सोचा हम जैसे लड़कों की पिराबलम क्या है पता है पड़े लिखे लड़कों की तरह बैग्राउंड म्यूजिक बजा कर प्यार का इजहार का इसे करते हैं अपन लोगों को नहीं आता कि मैंने तुम्हें अपने दिल में सबसे उपर रखा है पता है लेकिन तुम्हें तु मेरे साथ खड़े रहने में भी शर्म आती है न ह pigön मेरे जैसे लड़के भले यह आप जैसे परिलिखी लड़कों को कितना भी प्यार कर ले लेकिन आप लोग कभी भी हमारी इज़त नही चाहेंगे लेकिन आप उन्च इतना सॉलिड प्यार करने वाला ना टौरच लेकर ढूंडोगी ना तब भी कही नहीं मिलेगा ठीक है चलता हूं हुआ है यार आज अपने अलग अलग सा कई हो लग रहा है जल्दी जाने आज पहली बार हम जल्दी उठेना इसलिए तुझे सबकुत नया नया लग रहा है तो टेंशन मतले है यह दो चाहे दे देख बंटा है अपनी मेडव आरे लिए कुछ यादा हो रहा है तुम्हारा कल रात को पीने के बाद मेरे हाट के जजबात को निकाल के तुम्हारे सामने रख दिया और तुम बिना कुछ बोले पतली गली से निकल रही हो हाँ मैंने नहीं कहा आपने इमोशन बाहर निकालने को तो मैं क्यों रियक्ट करूं चलो निकलो यहां से वरना मैं पुलिस स्टेशन ले जाओंगा अगर तुम्हारे जैसे लड़की को मैं भाव देने लग गई न तो यहां लड़कों की लंबी लाइन लग जाएगी समझ गए समझ गया लेकिन आपको कईसे पटाने का यह समझ मैं नहीं आ रहा है तो उसका टी यूशन तो देती जाओ न देखो ड्राइडी दारू कहां मिलती है यह अच्छी तरह पता है ना तुम लोगों को तो इसकी बारे में भी सोचा मुझे कैसे पटाना है सोचो कोशिश करो यह तो अपने कोई कंफ्यूज हां के चली गई वह यार वह लड़की टीचर है और तू तो टौचर है तू इस तरह उस लड़की को पटा नहीं सकता तुझे बदलना होगा बोले तो क्या करूँ मैं बाल बाल कटवा कर फॉर्मल कपड़े पहन कर उसके सामने जेंटलमेन क के तरह जाना होगा फिर वह सो टका तुझे एकसेट करेंगे दोस्ती में बोलेगा तो अपन चट्टी बड़की के लिए जान भी देदेगा लेकिन लेडिज लोग के लिए बदलने बोलेगा तो टौक दूंगा ते रुगू ए यार सच में इस मामले में हमारी कोई मदद नहीं कर सकता तो ट्राइब करके देखले बंटा है कोई तो आइडिया देना नहीं दे सकता है आईडिया कि मैं आ गया अगया देखिए मुझे घुमा फिरा के बात करने की आदत नहीं है डायरेक्ट मैटर पर आता हूं मैं आपकी बेटी से प्यार करता हूं जल्द से से जाएंगे लेकिन अपनी बेटी की शादी तुम जैसे गुंडे मवाली से कभी नहीं करवाएंगे अंकल जी क्यार से कह रहा हूं मैं आकर अपना अश्रवात दे दीजिए मैं तुम्हारे पढ़ता हूं आपको उसके पैर पढ़ने की कोई जरूरत नहीं है यह शेर अभ मैं पादा है मेरे भाई का इनकी बेटी के साथ रिष्टात है हो चुका है ओ बाई चल लेके जाए से यहां से अंकल बेटी को अच्छे लड़के को दूँगा शरीफ लड़के को दूँगा बोलके क्या धिल्ले को दे रहे हो आप मेरा भाई अंजिनिरिंग साइंस कॉमर् वाला गवार मेरे भाई की बराबरी करने की कोशिश कर रहा है यह नरंपाव बाड़ी में कितनी हड्डिया होती है वह अपने को नहीं मालूम पर उसको तोड़ते कई से वह अच्छी तरह आता है तुम इतने ही घ्यानी हो तो फिर हो जाए मताबला काउन कितने पानी में है सब पता चल जाएगा है लेकिन मुश्किल मुश्किल सवाल पूचकर तुम मेरे दोस्त को हराद होगे तेरे दोस्त को सवाल पूच और मेरे भाई को मैं पूच हूँगा ठीक है और थीक है आये हलो सबको मेरा सलम तो आज हो रही स्क्विस कॉंटेस्ट का नाम है कौन बने जो पूछा जाए उसका जवाब दे प्रताप प्रताप अब मेरे भाई को पहला सवाल पूछने जा रहा हूं ब्रह्म सूत्र किस व्यक्ति ने लिखा है वेद्व्यास जी ने विलकुल तुने वावावावावावावाव तेरी बारी है मिस्टर शीवो बताइए सूरत देवता कौन सी दिसा से निकलते हैं अपने सुबह उटने से पहले सूरत निकल जाता रहे और इतने मुश्किल सवाल क्यों पूछ रहा है कुछ इजी पूछने का इस जवाब पता नहीं सासूर्ची मैं जीत गया मैं जीत गया किस ने कहा है य क्या चीटिंग बें तुमने की काड़ के दिखाऊ अपने चीटिंग इज नहीं है चोटे कूल तुझे कोई हरा सके यह संभव ही नहीं है सन 1922 के बारे में मुझसे पूछ रहा है तुमझा यहां हराने के लिए क्या वो देख उससे कैसे सवाल पूछ रहा है क्लू लू दे तो अब मैं मिस्टर शीवु को आखरी सवाल पूछने जा रहा हूं मिस्टर शीवु मेरे हाथ में कितनी उंगलियां है तो भी मुश्किल सवाल पूछ रहा है तुमेरा पंटा है कि इसका उनके साथ हन्याई नहीं होने दूगा यह कॉम्पिटिशन है दोनों को पूछा ज इसमें कितनी उंगलियां पूछ रहा है तो कोई भी मैं तुम्हें भी हाथ दिखा करी सवाल पूछने जा रहा हूं मिस्टर प्रताप को आखरी सवाल पूछने जा रहा हूं मिस्टर प्रताप पाच उंगलियां मैंने सवाल पूछा पहले सुन तो ले मिस्टर प्रताप इ यह किस टाइब का सवाल पूछ रहे हैं तो पिताजी यह पिताजी यह सब क्या हो रहा है यहां मैं तो तुम्हारा हाथ मांगने के लिए था लेकिन इन्हों ने कौन बनेगा टीजर का बाती गेम चुरू कर दिया और इसमें आपन जीदी गया वालम और अभी हारने मान रहा अपने देखो मुझे किस से शादी करनी है यह मैं अच्छी तरह जानती हूं तुम निकलो यहां से देखो इतने दिनों से मैं तुम्हारी बाते सुनता आया हूं इसलिए अप सिर्फ मैं बोलूंगा तुम सुनोगी समझी आज फाइनल आखरी बार पूछ रहा हूं तुम से अगर इस गाइज यूज लेस फेलो एज कम लास्टेंग क्विज हजारों बच्चों का भविश्य मेरे हातों मैं पिता जी इसलिए अपने भविश्य की चिंता मुझे आपसे कई जादा है वो बुरा लड़का नहीं है बस थोड़ा सा भटका हुआ है मैं असे समझाने की कोशिश कर रही हूं चिंता मत कीजिए मैं असे सम्हाल लूँगे पिता जी रामकिष्णा भाई रामकिष्णा भाई नमस्काल यहां कोई बिल्डर के लोग आये थे हमें ये एरिया तुरंट खाली करने को कहा है कुछ हॉस्पिडल की बात कर रहे थे आपने कहा था हमारी सेमित की बिना कुछ नहीं बनेगा लेकिन उनके मुताबिक तो आपने ही नहीं दिये भाई ठीक है आप लोग फिकर मत कीजिए मैं देख लोगा आपने का था हमारी सेमित की बिना कुछ नहीं बनेगा लेकिन उनके मुताबिक तो आप नहीं तागस के साइन किये देखिए मैंने तो साफ शब्दों में इंकार कर दिया था वहाँ पर साइन करने से फिर मेरा साइन किया डॉकुमेंट पता नहीं उनके पास कहां से आ गया हमारे पास बस ही रास्ता है हमें कोर्ट में केस फाइल करना होगा मैं खुद आकर गवा ही दूँगा वहाँ जैसा बोला वह इसा कर दिया है ठीके ठीके मैं उनने भेजता हूँ एक्सक्यूज में हमें एंटी करॉप्शन ब्यूरो से आए है आप लोगों से रिश्वत मांग रहे हैं ऐसी आपके खिलाफ कंप्लेंट आई है आपके अगेंस्ट अरेस्ट वारेंट निकला है क्या मैंने रिश्वत ली है येस येस अब बहुत बड़ा फ्रॉड है आज हमने इसे रंगे हाथ हो पकड़ा है अरेस्ट ने कुछ भी नहीं किया है हम सब उगलवाएंगे चल दो तुम तो करते हम लोगों को कुछ नहीं होगा पर तुमने पुरी बस्ती को बेख जा रहा है जिंदकी बर हमारे साथ रहा और हम तुम से धोके बाजी की तुने तुझे घरीब आदमी की बद्दुआ लगेगी भगवान कभी तेरा भला नहीं करेगा पापी मैं तुझे शराब देता हूँ तू कभी चैन की नीद नहीं सोएगा कभी नहीं सोएगा जबाश क्यारे मेरी मा के कंधे पर बंदूक रखकर मेरे को निशाना बना रहा था ना हां देखा ना आखिर भगवान ने तुझे सबक सिखाए दिया अफिसर जल्दी से सात्मी को ले जाए और गवाई चाहिए होगी तो बता देना मैं अकेला नहीं महुलने के सारे लोग जाएंगे साहिकाना चलो इसे अरवा जिंदगी में अज पहली बार चैन की रीट होगा चलो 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 जो जो आने के लिए तो आप तोड़ी-दोड़ी चली आए थी मुझे रिश्वाल के रिटार के लिए अपने हीरे जैसे बैटे का तुन्हें बलिदान दे दिया मा मेरे दिल के दर्वासे सदा के लिए खुले रहेंगे मा कि अब जल्दी से डॉल बैंड सब लेकर आओ रहे अपन को डांस करने का मूड़ हो रागे मेरे को आई लव यू बोल दो तो सीधा आसमान में पहुंच जाऊंगा तुम में इंसानियत नम की चीज नहीं है क्या लोगों को हमेशा परिशांग करते रहते हो लेकिन फिर भी मैं सोच्छी थी तुम्हारा दिल साफ हो वो भी गलत साबत कर दिया जो इंसान अपने महारी जगा यहां इंसानों के साथ नहीं है जंगल में जानवरों के साथ क्या बुली मेरा बाप अरे काय का बाप कौन सा बाप तेर से प्यार करता हो इसलिए खामोश हूँ अगर तीरी जगा कोई और होता ना तो अभी होस्पिटल में बैट के आखरी सासे गिन रहा होता तुम्हें सर्क यही सब करना आता है प्यार करना नहीं आता मेरी बात कान खोल कर सुन लो आज से मुझे अपनी शकल भी मत दिखा जा जा किसी के प्यार के भरों से नहीं जी रहूं मैं कि यह निकलना यह पिटा बाजा बाजा देख माक्यनेश कुषू इने क्यों मार रहे हैं छोड़ो मुझे लुक जाएगे खुद को क्या समझता है बे तू एक मामूली ऑफिसर है और कुछ नहीं सूट बूट पैंड कर तेरे से तमीज से क्या बात कर ली तुझे लगा मैं कोई मामूली आदमी हूँ जो तेरे नियम होके आगे जुग जाओंगा बिजनेसमैन के भेज में एक सडक चाप गुंडा हूँ मैं सिर्फ दिखावे के लिए ये सूट बूट पैंड कर घुमता हूँ अगर मैं चाता ना तेरी कुर्सी पे किसी को भी बिठा देता और कबका अपना काम करवा चुका होता लेकिन तेरे मना करने पे तुझे सबक सिखाना जरूरी था और तेरा साइन पता है मैंने कैसे लिया हाँ तुमने ठीक सुना मैं नहीं उससे साइन करवाया बस इतना ही नहीं पूरी बस्ती खाली करवाने का कॉंट्रेक भी मैं नहीं लिया है अरे गद्दार जिस थाली में खाता है उसी में छेट करता है शरम नहीं आई जरा नीचे ले अब उस सारे इलाके को तेरा बेटा खुद खाली करवाएगा देखेगा क्या अब इदर काई को खड़े हो जल्ली बस्ती खाली करो वो तो पुलिस लाकर खाली करवाने की बात कर रहा था लेकिन मैं नहीं उससे रिक्वेस्ट किया कि जबर्दक्ति नहीं करने का थोड़ा टाइम दो खुद खाली कर देंगे देखो फेर में कितनी इंसानियत है अब सुन तूने जो केस फाइल किया उसकी कल सुनवाई है सारे डॉक्यूमेंट्स लीगल है और साइंट भी तूने किया है इसके गवाई तुझे देनी होगी मैं तुझे तस मिनट का टाइम देता हूँ तो क्या फैसला किया सब लोगों ने अरे तुम लोगों को यह बस्ती अपने जान से ज्यादा प्यारी है क्या अच्छे से सोच लो भाई बंड़ा है इनने समझा यार मेरी फीलिंग्स इन लोग तक पोच नहीं रही है कि अधिन का टाइम का टो क्या काम सुरू करो पॉरूजी आप बेलकुल फिक्र मत किजिए हां यह सब सिर्फिलों के लिए हम दोनों का इंताजा महीने कर दिया है बेटा अब तक जो तुने किया वही बहुत है अब कुछ करने की जरूरत नहीं है मैं और मेरे बच्चे अब कभी तेरे रास्ते में नहीं आएंगे अरे बेटा मेरे आश्रम में पला हूँ अललका इतना जहीला कैसे हो गया अपने माबाप और अपने ही महले के लोगों के मैं तुम्हें सल्यूट करता हूँ आएको आप चाहते कि इन लोगों के साथ मैं भी आसुबाओं किया बचपन से वह आदमी मेरे को धोका देता है मालू नहीं मेरे को सब याद है और इन लोगों ने मेरे लिए अस तक किया किसी के दिल में अपन के लिए कोई जगा नहीं ह लेकिन उन्हें समझने के बजाए तुम घर छोड़कर मेरे पास आगए दुनिया में ऐसे कितने बच्चे हैं जिनने माबाप ठुकरा देते हैं और वो सड़क की ठुक रखाते हैं लेकिन पता है मेरे अश्रम में तुम्हारा खर्चक किसने उठाया तुम्हारे उस पिता मैंने उन्हें बहुत बार तुमसे बात कहने को कहा लेकिन नहीं उन्हें सिर्फ तुम्हारी खुशी चाहिए थी भलाई तुम मेरे पास रहो या उनके पास रहो और जब तुम जेल में थे सारे महले के लोगों ने मिलकर मेरे साथ पैसे एकठे किये थे तुम्हारी बेल के मेहनत मजदूरी करके जो पैसे उन्होंने कमाई थे वो सारे तुम पर खर्च कर दिये तो भेर क्या सोचा तुने जिंदगी भर इमानदारी से काम करता हूँ मैं कभी अपने माथे पर बीमानी का दाग नहीं लगने दिया मैंने मुझे पता है कि तुझे अपनी जान बिल्कुल प्यारी नहीं लेकिन अपनी बेटी की जान तो है शिवा आई नहीं उस ऑफिसर की बेटी को लाने को कहा है। तुमारी बेटी के साथ मैं क्या करूंगा वही सोच रही हो ना वैसे तुम्हारा बेटा यह उसे मेरे पास ला रहा है मेरी बात सुन बेटा, बगवान के लिए ऐसा मत कर उस मासुम लड़की की बली मत चालाओंगा मुझे मेरी माँ वापेस चाहिए और उसके लिए जरुत पड़ी तो पूरी दुनिया की बली चाला सकता हूं मैं बेरी खोपड़ी संकी हुई है कभी नहीं सुदरने वाला अपनी माँ को पाने के लिए मैं किसी भी हाथ तक कर सकता हूं कुछ भी कर सकता हूं है जितना तुम और तुम्हारे माता-पिता उससे प्यार करते हो वो उसके लायक नहीं है मुझे भाईया के बारे में तुमसे सला लेने की कोई ज़रूरत नहीं है वो बस हमसे नाराज है वो बदल जाएंगे प्लीज मेरी बात समझने की कोशिश अपने भाईया को मैं अच्छे से जानती हूं कि क्यारे उसे चेतावनी दे दी ना ज्यादा शानी बन रही हो तुम चाहे कुछ भी कर लो लेकिन उसको माय अपने साथ लेकर ही जाओंगा तुमारे सामने लेकर जाओंगा बचपन से मुझे जिस खड़ी का इंतसार था वो आज आ चुकी है उस आदमी को जेल भेजवा और उसकी बेटी को उनके पास ले जाकर छोड़ दूंगा मेरी मा का सहरा कौन होगा उसका सिर्फ यह बेटा इसलिए आज मेर को कोई रोख नहीं सकता अचार को बहां तेरे को मालूम है मैं तुझे कब से डून लाओं अरे तु इतनी उदास क्यों है आज ओ मुझे यहां देखकर हैरान होगी क्या हर साल तु बिना भूले मुझे राखी बानने तो आती रही इत साल तु अपने भाई को भूल गई क्या बहाई भूल गई को अपने इस भाई को भूल गई तू अँग लगता है तेरे पास राख ही नहीं है कोई बात नहीं मैं लाया हूँ यह ले यह हूँ अरे अरे सोच किया रही है पगली मान दे मैं इस दिन का कितने सालों से इंतजार कर रही थी मन भर गया मेरा बहुत खुशी हुई जब बहन भाई को राखी बानती है न तो बाई का भी फर्ज बनता है कि उसके बदले में बहन को एक अच्छा सा तवफा दे लेकिन मेरे पास तो तुझे देने के लिए कुछ भी नहीं है कोई बात नहीं भाया अरे ऐसे नहीं चलेगा पहली बार राकी बानती है जिन्दगी भर नहीं भूलूँगा और तुम्हें भी ऐसा तोफा दूँगा जो तुम जिन्दगी भर नहीं भूलूगी मेरे साथ मतलब अपने भाई के साथ चलूगी न हाँ बैया चलूँगी तू आओ चले क्या हो क्या पहना इन लोगों को देखकर ड़ लग रहा है क्या आपके होते हुए मैं क्यों डरूंगी भाईया आज आपकी इंगेजमेंट है और आप घर होने के बजाए यहां बैठे हो भाई तुम लोगो कोई खास दावत देने मैं यहां आए हो शिवा माई डर्लिंग सब अपने मतलब के लिए काम करते हैं पर तुम तो बस मेरे लिए ही काम करते हो यार काम किर्षा डाओ मैं जो हास्ट था दम लाओ जाए ओ्स्री के मतलब कल्शकी जग्लब करते हाद चाम करते हैं तो embedded मेर को लाइफ में बहुत लोग का इसाप चुकता करना है चल आज तज से शुरू करता हूं मैं आजा ए शिवा क्या कर रहा है भूल गया किसके अड़े पर खड़ा है तेरे अड़े पर अकिला आकर तुझे खुले में ललकार रहा हूं मैं आजा अपनी पूरी फॉज ही कठी कर ले इतनी लाशे बिछाऊंगा कि किनते वे ठक जाएगा ये एक मर्द की जबान है तेरे तेवर थोड़े बदले हुए लग रहा है आज अबे सिर्फ तेवर ही नहीं जो लड़की वहां बैठी है ना उसने तो मुझे उपर से नीचे तक बदल डाला है पूरी दुनिया मेर को पापी कच्रा लोफार ठक समझती है कोई अपने पैरों की चप्पल भी बनाकर पहिनना पसंद नहीं करेगा लेकिन आज वो मेरे पैरों में गिर कर पता है मुझसे क्या बोली मुझे आशिरवाद दीजिए भाईया इन हाथों ने बहुत सारे पाप की है लेकिन आज तक याथ कभी कापे नहीं लेकिन आज जब उसने मुझे राखी बांदी तो मेरे हाथ ही रही पूरा शरीर ही काप उठा बड़े भाई का आशिरवाद लेते समय जब उसके आशु मेरे चर्णों पर गिरे तब मेरे अंदर सदियों से भरा हुआ अहंकार उनासुओं से धुल गया या रिष्टे नातों में कितनी ताकत होती है उसक्त एहसास हुआ बुझे जिन्दगी में फर्स्ट टाइम लोहे के इस हाथ से ज्यादा वजन इस राखी में होता है दस साल तक मैं अपने पिता के लोटने का इंतजार कर रहा था लेकिन मेरा भरोसा टूड़ गया वैसे ही बचपन से मेरी बहन मेरे लोटने का इंतजार करिये लेकिन मैं उसका भरोसा नहीं तोड़ूँगा आज तक उसे कभी भी मैंने अपनी बहन नहीं माना लेकिन फिर भी मेरे बस एक बार बुलाने पर वो आगए बिना एक भी सवाल पूछे क्योंकि अपने भाई पर भरोसा है उसे और वो भरोसा वो भरोसा में जिन्दगी भर नहीं तोड़ने वाला और इसलिए उसे अपने साथ लेकर आया हूँ और तुम सब की धुलाई उसके सामने करके मैं खुद की कोई बढ़ाई नहीं करना चाहता हूँ बल्कि जब किसी बहन पर खत्रे का साया मन रहता है तब एक भाई उसकी रक्षक कैसे करता है आज उसका एक नमूना तुझे दिखाने के लिए मैं यहां आया हूँ एए तुझे याद दिला दू कि मेरे सिर पर किसका आत है माई डाड जेबी दे किंग मेकर एक्स्ट्रा माल चाहिए तो बोल तो चार सूट के सौर दे दूगा लेकिन यह फिजूल का भाई बेन का ड्रामा बन कर और उससे मेरे हवाले कर दे काम करता है पे तु मेरे लिए बाप का पैसा तेरी हैसियत बदल सकता है लेकिन तेरी आउकाद नहीं फाइटर एक-एक का नाम और निशान मिटाने आया हूँ मैं तेरे बाप को जाकर भोल मेरे बारे में भगवान शिव जी के नंदी बेल जैसा शान्स वभाव विलकुल नहीं है आप उनका मा दूरगा को जो अपनी पीट पर बिठाता है वो शेयर हूँ मैं बाप की पूरी ताकत इस्तमाल कर ले पूरी फॉज इस्तमाल कर ले चाहे सारे फोन गुबाले लेकिन मैं अकेला अपने ही बल्बूते पे सबसे लड़ने की शक्ती रखता हूँ तेरे अड़े पे अकेला आया हूँ मैं लेकिन पलक जबकते ही तुम सब की लाशों का ढहर लगा कर निकल जाऊंगा मैं बेटा तू तो सिर्फ ट्रेलर देखकर ही हिल गया है अगर पूरी फिल्म देखा दीना तो सोच तेरे साथ क्या होगा ए घड़े-घड़े मूग क्या देख रहे हो मार मार के इसे और इसके घम हुँ हुँ а हुँ हुँ हぁ दूक्ष서 कंस्यू संही तो कंस्यू मॉः अग्यूर अपीलेच में शैंल वाँ! हुआ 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 है हुआ है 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 हुआ हुआ है खशी हएंँ बिखम है भुआ है भुआ है भुआ है भुआ है भुआ है अफ़ो ओन लगा और पुछा का है वो अभी तक आया क्यों नहीं आता होगा बेटी बस वो वो आई रहा है रास्ते में ही है अज उसकी अंगेजमेंट है अपन ने सुचा क्यों ना छोड़े की इंगेजमेंट से पहले छोड़े को धोड़ी सी तमीज सिखा दी जाए वही कार्यक्रम चल रहा है अगर उसे कुछ हुआ ना वो तो तेरे हाथों में अरे जिससे तुने जेल में बंद करवाया है चोड़ उसे और आप उनके इलाके में अस्पटाल बनवाने का खुआप भी छोड़ दे ठीक है छोड़ दिये लेकर उससे पहले तुझे मेरे बेटे को छोड़ना पड़ेगा मैं तो अपनी परचाई पर भी भरवसा नहीं करता तो तुझ जैसे दखावाज आदमी पर कैसे करूँ चुप चाब वहाँ पर जा और मेरे सामने सब कर कॉल पर तेरा बेटा देख रहा है ना वैसे ही सब मुझे दिखना चाहिए ठीक है काड़ी स्टाट कर जादी से पोली स्टेशन ले जल्दी उन्हें छोड़ दो चल्दी अरे सर आप जाईए मैडम मैडम आपी जाईए तुमने देखा ना देखो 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 सब यहीं पर है देख रहे हो ना देखो देखो अच्छा से देख लो अरे सब लग सुनो अगर मेरे बेटे को कुछ हुआ तो देख लेना तो मेड इंडिया पिस्तौल हूँ मैं सामने खड़े दुश्मन को सिर्फ ठोकता नहीं हूँ उसे पूरा चीर कर रख देता हूं आज तुझे पता चलेगा तुन्हें किस से पंगा लिया है हैंडल मी विद खेर अपने एक राक्षस को पाला है पता है आपको वह राक्षस नहीं है बेटा वो किस दौर से गुजर रहा है मैं ही जानता हूं पूरे परिवार के होते हुए भी वह बच्पन से अकेला पला बढ़ा है एक अनाथ की तरह जीता रहा है बस अपनी मां को लेकर थोड़ा जिद बेहन की जान दाव पे लगा दी यकीन नहीं होता तुम यहां बेटा है वह बेचारी मेरा भाई आएगा मेरा भाई आएगा कहेकर तरह इंतजार करती रही और तुने उसे यह तोफा दिया अपनों को तड़पाने वाले मनुश्य का तो सर्वनाश हो जाना चाहिए किनी हा कितनी बार तुने मुझे जलील किया मुझे गालिया दी मेरा अपमान किया लेकिन फिर भी मैं सहता रहा पता है क्यों कि मैं तुझे अपना बेटा मान था था लेकिन तूने तो मेरी बेटी तक को नहीं बख्षा और उसके साथ ही यह सब कुछ किया अगर वो तेरी सगी बेहन होती तो तुझे साथ ऐसे ही करता कि खड़ो क्या है चाहिए यह से चाहिए कि अपनी बेहन को भी इसकी जिल्दकी पर इसे पाफी लोग पता ने कैसे जिल्दा रहते हैं और अब अपनी बेहन को भी इसकी को भूद उखने लाइक नहीं है पता है आपको उन्होंने क्या कहा मुझसे मुझे रिष्टों की एहमियत नहीं पता राक्षा सूम है मेरे पास दिल नहीं है बच्पन से आप मेरा ख्याल रखते आया ना तो आप ही बताओ क्या मुझे रिष्टों की एहमियत नहीं पता मेरे पास दिल नहीं है क्या बच्पन से बस माँ वापिस चाहिए थी उसी जिन्दगी की हर खुशी देना चाहता था उस किल पैसा कवाना होगा यहीं सोचकर बैठाता अपनी मा को पाने के जुनून में सब कुछ भूल गया कि ऐसा बन गया कि आपको पता है आज मेरी माने मुझसे क्या बोला कि तुझे इनी हातों से पाला है इसलिए मैं लाचाहरू वर्ना तुझे मार डालती लेकिन मां को क्या पता मैं तो बच्पे सही मरमर के जी रहा हूँ इस दुन्या में इस जगा पर अपने दिल की बात बताने के लिए अपना दुख बताने के लिए बेरा आपके सिवा है और कौन है कोई नहीं लेकिन उन लोगों की तरह आप में मुझे ठुकराना मत मैं आपसे आज वादा करता हो आज के बाद किसी को तकलिव नहीं होंगा मैं किए खुट के साथ कुछ कर बैठूंगा सोच रहेंगा यहीं मुझे जन देने वाली मेरी माँ जरूर है लेकिन मुझे जिन्दगी देने वाले सिर्फ और सुर्फ आप मुझ पर सिर्फ आपका हुक है और मैरी जान लेने का हख इस इस आपका है है कि अच्छा सुधाया आज बस आप रह गए थे चलिए कसर पूरी कर लेजिए मैं क्यों सुनाओंगी आज कल के जमाने में जरा से दुख पर लोग दूसरों की सहानुभूती के अपेक्षा करते हैं लेकिन तुम अपना सारा दुख और दर्द अकेले ही जेलते आयों देखो मैं तुम्हारा दुख और दर्द दूर तो नहीं कर सकती है लेकिन कम से कम उसे बाट तो सकती ही होना पुछ समझेया नहीं अरे यहां चिल्लाना बन पर जाओ यहांसे अरे बोलाना तुमको जाओ यहांसे जाओ इस तरह जर्णा करने से मरावा आत्मी जिन्दा हो जागा क्या पूरे शरीर के टुकड़े टुकड़े हो चुके थे सर ऑपरेशन थेटर में हमारे दो डॉक्टर्स तो ब्योश होकर गिरी पड़े यह लॉंडा कोई मामूली इंसान नहीं है शेर है इसे दबोचने के लिए खुंखार भेडियों की फौज लानी होगी जो इसे कीर कर हाँ के लिए, झालक बालक मामा सकते हैं ओधूह सकते लत्रिमा इसे की लिए कने लहाँ County फिए वरचंव होगी कि आखने आज तो ही नहीं बचेगा आज जलाकर राख कर देंगे हम आए जो खुद को इस इलाकी का राजा समझता है उस श्रिवा को बुलाओ इदार उसे यहां कैसे लेकर आना मुझे पता है समी बचों को यह जगा इकठा करो वहां कर रख फटना कर्दों पभया बड़ा मचाहिए अचलोम पजाओ कॉच्छुनें बचाओं भईयारण कि अगया तुझे लगा बेटे की मौत के बाद बाप किसी कोने में बैट कर शोक मनाएगा राक्षस हो मैं और अब यह राक्षस तेरा सर्वनाश करेगा मेरा सर्वनाश करने के लिए पहले तेरा बेटा आया और मैंने उसका टिकेट काट कर उसे उपर भेज दिया तेरा काल तेरे सामने खड़ा है और तूसे ही ललकार रहा है डायलोग बाजी बहुत हो गई आजा हुआ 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 है हुआ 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 है कर दो किसंग झाल किसे डुई किस्के है अँड़ कि दीड़ यूराँ कि दीश्यरी किसे हमे casting धेमिंटिzk्ट्न cham si पिलोग यूण यूँिब पिए मुबए सो फिटिश्श्ट are झाल! कि अपरी कि इतन एफ दिह रख जस्ट वुड़ दो पॉड़ दो पॉड़ जब दो दो धुड़ में एम कान दो सब्सकतर गाव धिछ दो एम इन ये इन वा तौत्स सी अपिद दिटेख प्रोगा है खुर रसार! खुर रसार! झाल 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 नखज तो पर्दों कि अजख्यार लुर्टा लुर्टाइब। जब देखो मैं इस इलाके गर आजाओं ये कहता था ना तू एक कैसे लाचारों की तरह खड़े हैं सब देखो सब इसकी हाला तुम्हारी फटीचर जिंदगी बचाने के लिए इसने मुझ से पंगा लिया मुझ से नोटों की बारिश की इस पे नहीं माना बेन को मौरा बनाया फिर भी नहीं जुका तुम सब भिकारियों के लिए मेरे बेटे को मेरे बेटों को इसने बहुत बेरेवी से मारा जिसने तुम लोगों के लिए इतना कुछ किया उसे बचाने के लिए कोई आगे आएगा आएगा आओना एग भी आभ में नहीं आया और इनके लिए तुने मेरे बेटे को मारा इंके लिए तेरी माँ आई है बेटा उठ शिवो उठ शिवो शिवो मुझे माफ कर दे शिवो शिवो तुम लोग इनसान हो यह राक्षस इसे अखेला छोड़ दो तुम लोग कि तुम लोगों के भले के लिए कह रही हूं मैं वरना यह किसी को जिन्दा नहीं छोड़ेगा इस बात का घमंड है तुझे मेरे बेटे का हाँ अपने बेटे पर नाज है मुझे अगर तुझे अपनी नालायक ऑलाद पर नाज हो सकता है तो सुझ एक शेर एक शेर को पैदा करने वाली मा को कितना नाज होगा बचपन से लेकर आज तक मैं अपने बेटे को मां का प्यार कभी नहीं दे पाई बस मेर मेरा ये बेटा आज तक मेरा इंतजार ही करता रहा और अपनी मा के लिए आज ये उठकर तुम सब को खत्म कर देगा भाशन मत ज्यादा कि उठाई से शिवु शिवु उठ शिवु आंखे खोड बेटा इसके पास पहुंचाने का बगता गया है बस बहुत हुआ अगर मेरी मा को नुक्सान पाँचाने के बारे में कुछ सूचे का भी न तो से हर जनम में आके तणपा तणपा के मारूंगा तो है मेरे शियर को जगा के अच्छा ने किया अब तरहा शिकार होगा शिवु शिवु शुर्ख शुर्ख शरे tbsp झाल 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 झा मां तू अपने बेड़े के पास आखर आई गई ना मानता हूं कि मैंने बहुत गल्तिया किये लेकिन तेरे लिए प्यार बिलकुल अच्छा है मां अब तो मुझे छोड़के नहीं जाएंगे ना जाओ उसके साथ उसने तुमारा बहुत इंतजार किया लेकिन मुझसे एक बाता करके जाओ लक्ष्मी मेरे मरने के बाद मेरी चिता को आग सिर्फ मेरा बेटा ही देगा है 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 इतने सालों तक मेरी मां को मुझसे दूर रखकर गुस्सा दिलाया और अब मरने की बात करके मुझे फिर सा गुस्सा दिलाओ मत बाबा शिबू और दुख बरदाश्त नहीं कर्म होगा शिबू दूष्ट चाहे कितना भी बड़ा इंसान क्यों न बन जाए लेकिन उसे भगवान के सामने जुकना ही पड़ता है एक सच्चे भग पर चाहे कितने ही संकटों का तूफान क्यों न आ जाए भगवान हमेशा उसे उन संकटों से निकाल देंगे यही कर्म का सिध्धान्त है जै बजरंग बली, जै श्रीरा